गर्मियों के मौसम में ठंडी ठंडी कुल्फ़ी खाना किसे पसंद नहीं आता? और यदि ये घर की बनी हुई बिल्कुल प्योर हो तो कहना ही क्या। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज हम अपने किचन में बनाएँगे ठंडी ठंडी मलाईदार कुल्फ़ी, वो भी केसर और dry fruits वाली। तो इसे बनाने के लिए हमने ली है एक भारी तले की कढ़ाई, जिसे हमने पानी से वॉश कर लिया है। इससे क्या होगा कि जब इसमें दूध डालकर पकाएँगे तो वो नीचे तली में चिपकेगा नहीं। तो अब इसमें डालेंगे हम one and half litre full cream milk, और वो भी कच्चा, यानी कि बिना बॉयल किया हुआ। अब कढ़ाई को गैस पर रखकर एक बॉयल आने देंगे। दूध में बॉयल आ चुका है। इस स्टेज पर फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें डालेंगे कुछ केसर के स्टैंड्स और साथ में डालेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर खुशबू के लिए। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ओकेजनली स्टिर करते हुए, अर्थात बीच-बीच में चलाते हुए वन थर्ड होने तक रिड्यूस कर लेंगे। दूध है वो रिड्यूस होकर लगभग वन थर्ड रह गया है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप चीनी, क्रश किए हुए बादाम और काजू, और इसके साथ ही ऐड करेंगे फाइनली चॉप्ड पिस्ता। और इसे दो मिनट तक और पका लेंगे और फिर फ्लेम को ऑफ करके इसे कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे। दूध कम्प्लीटली ठंडा हो चुका है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और देखिए कितना बढ़िया मलाईदार मिक्सचर बना है। और अब इसे भर देंगे कुल्फ़ी के मोल्ड्स के अंदर। सारे मिक्सचर को कुल्फ़ी मोल्ड्स में डाल दिया है और अब इस पर लगाएंगे ढक्कन और जो मिक्सचर बच गया है उसे डाल दिया है एक डिस्पोजेबल ग्लास के अंदर और इसके मुख को फॉयल पेपर से बंद कर देंगे और इन्हें आठ से दस घंटे के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देंगे। आठ से दस घंटे हो चुके हैं और देखिए कुल्फ़ी है वो अच्छे से सेट हो चुकी है। जो कुल्फ़ी हमने डिस्पोजेबल कप में जमाई थी वो देखिए वो भी कितने अच्छे से सेट हो गई है। अब एक बर्तन में पानी डालेंगे और उनमें इस तरह से इस मोल्ड्स को घुमाकर सारी कुल्फ़ियों को डीमोल्ड कर लेंगे। और लीजिए, तैयार है बढ़िया सी मलाईदार केसर वाली पिस्ता और ड्राई फ्रूट कुल्फ़ी, जिसे गार्निश करेंगे बादाम के पाउडर और कटे हुए पिस्ता से। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और घर पे बनी होने के कारण बिल्कुल प्योर है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। और यदि रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.